विज्ञान झूठ नहीं बोलता, PM modi बोलते हैं। WHO के कोरोना मौतों के आंकड़े को लेकर बरसे Rahul Gandhi. कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने एक बार फिर से पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। इस बार मामला कोरोना से जुड़ा हुआ है। उन्होंने ट्वीट में लिखा है कि कोविड महामारी के कारण सैंतालीस लाख भारतीयों की मौत हुई है, चार दशमलव आठ लाख नहीं जैसा कि सरकार ने दावा किया है। विज्ञान झूठ नहीं बोलता है, मोदी बोलते हैं। उन परिवारों का सम्मान करें जिन्होंने अपनों को खोया है। अनिवार्य रूप से चार लाख मुआवजे के साथ उनका समर्थन करें। इसी के साथ Rahul Gandhi ने WHO की रिपोर्ट भी जोड़ी है। बता दें कि इससे पहले Rahul Gandhi ने मोदी सरकार को पेंशन के मामले पर घेरा था। उन्होंने पूर्व सैनिकों को अप्रैल माह में पेंशन नहीं मिल पाने का मुद्दा उठाया था। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ने दैनिक समाचार पत्र हिंदुस्तान टाइम्स में प्रकाशित एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए अप्रत्यक्ष रूप से कहा है कि नरेंद्र मोदी सरकार सैनिकों और देश का अपमान कर रही है। ट्विटर पर Rahul Gandhi ने लिखा, वन रैंक वन पेंशन के धोखे के बाद अब मोदी सरकार ऑल रैंक नो पेंशन की नीति अपना रही है। सैनिकों का अपमान देश का अपमान है। सरकार को पूर्व सैनिकों की पेंशन जल्द से जल्द देना चाहिए।